Hello everyone, welcome back in our channel दोस्तो आप सभी का स्वागत है मैं हूँ कपलतो दोस्तो आज हम इस वीडियो में Class 12 Math के Matrix के Important जो Question आपसे Exam में पूछे जा सकते हैं और किस तरीकी के Board में आपसे Question पूछे गए हैं तो चलिए आज हम इस वीडियो में देखेंगे 10 से 12 Questions बलीव करिए इसी तरीकी Question आपसे पूछे जाने वाले हैं 3 से 5 Marks में ये Question आपसे पूछे जा सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं अपना Session दोस्तो अगर आप चैल पर नी हो तो प्लीज चैनल को Subscribe कर लिजिए अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा Share करना बिलकुल न भूलें जो भी आपके साती वाइवें फ्रेंड जो भी आपके तैयरी करने वोड़ एक्जाम की सब तक पहुचा दीजिएगा और हमारे वैल आइकन को ओन कर दीजिएगा जिससे के आने वाली वीडियो को जो नोडिविकेशन है आपके पास सबसे पहले पहुच दाए अधर और भी टॉपिक्स पे और भी चेप्टर से मैंने इंपोडेंट कोईशन की जो वीडियो मैंने पहले ही अप्लोड कर दिया है वीडियो उसमें से काफी कोईशन आपके एक्जाम में मिले थे जो जाइए आप जाके देख लीजिए जिन बच्चों न भी तक नहीं देखी है वो प्लिलिस्ट बनी हुए क्लास 12 मैत इंपोडेंट कोईशन के नाम से तो देखिए सारे कोईशन मैंने औरेडी सॉल्ब कर रहा है वास आप समझते हुए चलिएगा कैसे कैसे कोईशन आपसे बोड़े एक्जाम में पूछे गए है तो पहला कोईशन आपकी स्क्रीन पर है कोईशन है आपका इफ ए एंड कोईशन आपका है इफ ए एंड वी आर मैटिशिस ओफ ओडर थ्री मल्टिप्लाई एंड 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 इंट फाइब रिस्पेक्टिवली ओके देन फाइंड दा ओडर ऑफ दा मैट्रिक्स फाइफ ए माइनस थ्री वी गिवन देट इट इस डिफाइंड ओके यह कोईशन आपसे कहा कहा पूछा गया उनके एर्स मैंने आके में लिक रखें किस-किस एर में पूछे गएं तो कोईशन में आपसे बोला गया था दोस्तों दो मैट्रिक्स हैं आपको पता होगा जब भी हम एड करते हैं मैनस करते हैं तो उनी मैट्रिक्स का होता है जिनका ओर्डर सेम होता है दरवाज हम कर नहीं सकते हैं तो इसका मतलब बोल सकते हैं ए और बी का जो ओर्डर होगा वही इनके डिफरेंस का भी ओर्डर होगा यानि कि 3 multiply 5 तो चलिए बढ़ते हैं next question की तरफ question number 2 आपकी screen पर ये रहे question number 2 तो question आपका है if एक मैट्रिक्स आपको given है 1011 then find the AQ आपसे पूछा गया है मतलब ये multiply का ये question है कहां कहां किस year में पूछा गया वो आपके आगे यहाँ पे date ने लिखी हुई है तो पहले A स्कार निकालेंगे A स्कार का means A multiply A और मैं आपसे उम्मीद करता हूँ इतना मान के मैं चल रहा हूँ आपकी जो calculation है basic concept है वो आपका सही है और आप उसको अच्छी तरीके से जानते हो तो देखो A स्कार का उसला A multiply A जब आप इनका multiply एक product करोगे matrix का तो you will get 1201 अब हमें चाहिए AQ AQ को हमें निकालने के लिए में पहले A स्कार चाहिए होता है फिर जो given matrix उसका आप multiply कर दीजिएगा ठीके तो देखिए A स्कार इन्टू A जब आप इसको solve करोगे तो you will get 1301 यह आपका resultant आपकी matrix होने वाली है तो चलिए question number 3 की ओर चलते है question number 3 आपका यह रहा दूस्तो question number 3 है बच्चो if the matrix A is equal to 0 to B और यह आपको matrix even इसको read नहीं कर रहा हूँ time based हो जाएगा ठीक है if skew symmetric matrix find the value of A और B यह question 18, 17, 16, 12 and 11, 19 में आपसे similarities question पूछे गए है तो देख लीज यह गा skew symmetric matrix का जो आपका identity होता है I know आपसे भी लोग को पता होगा because board की exam काफी nearest है नहीं पता तो आप देख लीज यह गा A dash is equal to minus का A यह आपका result होता है skew symmetric matrix का right A dash का means होगा 0 A minus 3 2 0 1 हमने आपके लिख लिए मतलब A dash का मतलब होता transpose जो भी minus कर दीजिएगा 0 minus 2 minus B देख लीजिए यहाँ पर मैंने minus करके लिख दिया अब आपको simply comparison कर लेना है comparison जब आप करोगे तो A के place पर आपका minus का 2 आ रहा है और B के place पर आपका 3 आ रहा है तो यह आपका question है आपसे sort में यह पूछे जा सकते है question number 4 की तरफ हम बढ़ते हैं सारे question से हम cover करेंगे matrix से किस किस तरीके से आपसे question यहाँ पर बन सकते हैं आने वाले board exam में ठीक है now एक matrix आपको given है यह रहा ठीक है then find the value of A square minus का 5A now यह कहाँ पूछा गया है उनकी data आगे लिखी हुई है मैं आगे 7 repeat नहीं करूँगा तो हमें पहले चाहिए A square जो हमसे पूछा गया है पहले इसको अच्छी तरीके से हम read करेंगे then उसको question को आगे तब हम solve करेंगे तो A square यहाँ पर दिया हुआ A square का means हो गया A into A आपको क्या करना है दौनों matrix का आप यहाँ पर multiply करना है तो A भी A same रहेगा आप जब इसको product करोगे तो you will get 590 minus 1 minus 2 to 52 हो सकता है calculation थोड़ी बहुत difference जब mistake हो गई हो लेकिन सारे मुश्ली सही होंगे question आप देख लिए किस तरीके से आपको आगे यह questions को solve करना है वो question जो आप से exam में लगातार पूछे गए और पूछे आप से जा सकते हैं तो A square आपका निकला है यह अब हमें चाहिए 5A 5A तो मतलब जो भी आपकी matrix given है उसमें आपको 5 से यहाँ पर multiply करना simply 5 से multiply करने के बाद आप दौनों को minus कर लिए A square minus 5A को जब आप दौनों को आप minus करोगे तो you will get minus 5 minus 5 1 minus 1 तो resultant आपका यहाँ पर जो matrix है वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है तो question number 4 आपके यहाँ पर complete हो चुके हैं तो यह रहा आपका question number 5 question आपका find the value of A square where A is a 2 by 2 का matrix है आपके whose elements are given by जो matrix 2 by 2 को उसके element यहाँ पर दे रखे इस थरीके साक पो लेना जब I और J equal नहीं होंगे उसके place पर आप 1 लिखोगे जब I और J दोनों समान होंगे यानि कि same होंगे तो उनको 0 लेना है question कहाँ पूछाए कि उनकी date आगे लिखी होई है तो 2 by 2 का matrix होता उसके element क्या लाई करेंगे 11, 12, 21, 22 आप यहाँ पर रखते हैं चाहिए A1 बन यानि कि I और J दोनों सेम हो गए सेम होंगे तो क्या value आएगी 0 तो 0 हमने यहाँ लिख दिया A12 मतलब अलग-अलग है तो 1 लिखना है A21 different value है दोनों तो 1 आएगा, same value 22 पर तो result 0 आगए, A आपका matrix हो गए 01 और 10 गा, ठीक है A2 आपको निकालना है ठीक है, A2 आपको जो भी आपकी given matrix आई है उसका double आप multiply कर दीजिए A into A करके, तो you will get 1001 यही आपका यहाँ पर final answer हो चुका है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले question की तरह, question number 6 तो question number 6 आपका यह रहा question है, आपका if 3A minus V is equal to 5101 and V matrix आपको दे रखा है, 4, 2, 3, 5 then find the matrix A A matrix आपको बताना है और 3A minus B की value यह दे रखी है और V आपका matrix A, ठीक है पहले जो given part था, वो मैंने यहाँ पर लिख लिए अब हमें चाहिए न, A तो मैंने क्या किया V को दल ले गया, यहाँ था minus के दर आपका हो गया, प्लस का, ठीक है और V matrix आपको यहाँ पर given था ओके, अब यहाँ पर simply आपको add करना है 5, 4 आपका ना है, I hope इतना तो आप सब लोगों को आता होगा और आना भी चाहिए ओके, add करने काद आपका यह आगे, यह value जो हमारी निकली है, वो निकली है दोस्तो, 3 A की, right Now, A चाहिए तो एका कहाँ ना, 3 का आपको simply divide करने ना, divide करने काद आपको resultant, आपको यहाँ पर matrix मिल जाएगा, 3, 1, 1, 0, 2 Okay, now, question number 7 आपका यह रहा, Okay question number 7 आपका यह है, दोस्तो if A, A matrix आपको यहाँ पर given है matrix A आपको दे रखा, ठीके ना, यह 1, 2, minus 3, यह matrix इसको मैं read नहीं कर रहा, if matrix satisfying A, A dash is equal to 9I, ठीके, A, A dash is equal to 9I, find the value of X, आपको यह यहाँ पर condition दे रखी है, A, A dash is equal to 9I, ठीके, now A matrix आपका यह आगया, A dash का मतला होता है, transpose, इस matrix का transpose हमने यहाँ लिख लिए, right, is equal to 9I, जो भी आपका identity matrix रहेगा, यहाँ पर 3 by 3 का रहेगा, because given matrix है, वो भी, जिसका order है, 3 by 3 का order है इसके according हमने 9 का वहाँ multiply कर दिया, ठीके, यह यहाँ पर आ चुका है, now, अब आपको यहाँ पर add, multiplication करना, और यह multiplication calculation मैंने यहाँ पर और रेड़ी कर रखा, solution है, आप देख लीजिए, और उम्मीद में आपसे करता हूँ, यह multiplication, subtraction, addition of matrix, यह तो आपको आते ही होंगे, now, जब आप multiply करोगे तो आपको यह matrix आपको यहाँ पर मिलेगा, 2, 3, 5, okay, minus का, and k, a is equal to, यहाँ आपको matrix given है, find the value of k, and a, पूँचा गया थे, इसमें, okay, आप यहाँ पर लिख लीजिएगा, and a, इन दौनों की value आपको यहाँ पर बता नहीं है, ठीक है, now, जो given matrix है, k, a वाला मैंने हैं आपको note कर लिया, यह रहा, आपको a का value दे रखा है, a matrix में आपको k से multiply करना है, because जो इसका जो lhs है, वो क्या है, हमारा k, a है, a, जो भी matrix इसमें k से आप multiply करिएगा, तो आपको मिलेगा, 0, 3, k, 2, k, minus का 5, k, simply फिर से यहाँ पर आपको comparison करना है, one by one element के according, तो k आपको minus 4 मिलेगा, a आपको minus 3 मिलेगा, v आपको यहाँ पर 4 मिलेगा, तो देख लिए यह, उम्मीद में आपसे करता हूँ, आपको यह सब कुछ easily समझ आ रहा होगा, इसी तरीके के दोस्तों question आपके वहाँ पर one ने बाले है, exam में ठीके, ज़्यादा हाड रहेगा नहीं matrix में, इसी से related आपसे question पूछे जाने वाले हैं, तो question देखिए, 9 क्या है आपका, a matrix यह रखा 2i2 का, और आपको हहाँ पर so करना है, a minus 2i और a minus 3i is equal to o 0 matrix आपका यहाँ पर रहेगा किस-किस year में आपसे पूछे गए, वो मैंने directly सामने लिख रखे हैं, तो simply पहले आपको क्या निकालना, a minus 2i a minus 2i निकालेंगे, a आपका यह आगया, ठीक है, minus हमने यहाँ लिख लिया i आपका होता identity matrix given matrix, कितने order का, 2 by 2 का, तो 2 by 2 के identity matrix में 2 से आपने multiply किया है, फिर यहाँ पर आपको minus करना है, minus करोगे तो आपको यह matrix आपको मिलने वाला है, similarly आपको a minus 3i को value निकालना है जैसा मैंने हैं आपाता है, तो वही आपकी calculation यहाँ रहेगी, तो जब आप इनको minus करोगे, तो 1 minus का 1, 2, minus 1, यहाँ पर आज आएगा, अब result के आप ऊचा गया, तो a minus 2i multiply a minus 3i, अब आपको जो भी result निकल के आए हुए हैं, इन दोनों को आप multiply करोगे, तो आपको 0, 0, 0, 0, यानि कि 4 जो element है, वो आपको 0 मिलेंगे, यानि कि हम बोल सकते हैं, 0 matrix, यह हमारा यहाँ पर प्रूफ हो गया, तो चलिए question number 10 की तरफ बढ़ते हैं, यह question आपसे exam में कम से कम 5 marks में पूछे जाने वाला, इस तरीक एका question आपका उम्मीद में आपसे करता है, पूछा जाएगा, और आप सभी लोग इसको easily कर भी लोगे, तो a matrix जो रखा 3 by 3 फिर आप जिसका multiply करोगे, तो you will get this matrix, okay, 971414889, okay, यह आपका आगया a square, next, अब हम चाहिए aq, aq के लिए a square multiply a करते हैं, तो a square आपका यह आगया, a आपका यह है, तो आप इनका multiply करिएगा, multiply आप करोगे, तो आपको मिलेगा यह वाला matrix, 28, 37, 726 वाला, ठीक है, now, आगे बढ़ते हैं, अब हम क्या करेंगे, यह जो हमारा aq निकला, a square निकला, इस value में रखेंगे, फिर हम equal करेंगे, 0 matrix के, ओके यह वहां से हमारा solution हो जाएगा, ठीक है, मैंने यहाप पर बोचीजे लिख रखी हैं, तो आपका यह value aq का हो गया, 4 a square हो गया, a square में मैंने 4 से multiply करके यहां लिख दिया, minus आपका यह आ गया, a matrix में 3 से multiply यहां लिख दिया, plus का 11 i, 3 by 3 का है आप identity matrix में 11 से multiply कर लिए, जब हमने इसको solve किया, तो आपको यहाँ पर 0 matrix मिल गया, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, find a inverse की तरफ बढ़ते हैं, यह question दोस्तो कम से कम 5 marks में आपसे पूछा जाएगा वहाँ पर, तो आप यहाँ पर solution देख सकते हो aq वहाँ पर given था, मैंने a inverse का both side multiply कर लिया है, तो आपको a square 4 a, 3 a, और 11 a inverse वालेगा, a inverse में यहाँ से निकाल लिया, पूरा में उधल लिया है, minus में a inverse is equal to 11 से में यहाँ डिवाइड कर दिया है, फिर आपके a square 4 a, और value रग दिया है, आपको यहाँ पर a inverse जीली मिल जाएगा, तो चलिए बढ़ते है, question number 11 की तरफ, most important question of the session, और उम्मीद मैं करता हूँ, यह question आपका exam में आना चाहिए, तो इसका solution आप पहले देख लीजिएगा, यह रहा आपका यहाँ पर solution इस question का, ठीक है, यह आपका question number 11 है, तो यहाँ पर पूचा किया है, आपसे एक 3 by 3 का matrix है, आपको sum बताना है, किसका symmetric matrix का and skew symmetric matrix का, वो भी express करने के लिए बोला गया, जब भी express करने के लिए, ऐसा question पूचा जाएगा, तो आपको हमाब प्रूफ करना, a is equal to 1 by 2, a plus a dash minus का 1 by 2, a minus का a dash, इस वाले part को मैंने p मान लिया, इस वाले 11 minus 5 वाला matrix मिलेगा, हमें निकालना है, अब यहाँ पर इस part का p, यानि कि जो भी a plus a dash is में हमें 2 से divide यहाँ पर करना होगा, जब आप divide करोगे तो आपको यह matrix मिलेगा, जब आप p का फिर से transpose करोगे तो आपको symmetric matrix आपको वहाँ पर मिल जाएगा, यही condition आपकी next अगले वाले में आपको Q के ली करनी है, इसका solution आप देख लीजिएगा, यह मैं आप आगो बताने वाला आपको आप नई हूँ, आप solution देख लीजिएगा, ठीक है, बढ़ते है अगले question की तरफ, और question number 12, last question of the session, उमीद में आपसे करता हूँ, आपको यह वीडियो जादा काफी help रहे गाए exam में, तो चलिए question number 12 आपका ही है, similar ऐसा ही question हर बार एक नई के exam में पूछा जा रहा है, आपसे sort question two marks, one marks में पूछा जा सकता है, अच्छी तरीके से करके जाईएगा, मैंने डाले थे last year, जो back trial से अब लाके सारे के सारे के सारे question, मापे integration के सारे के सारे question आपको मिल चुकेते चलिए, explain करते है question को two, यह आपको question यहापे given है, आपको value बताने x plus y के, सबसे पहले आपको two का multiply करना, multiply कर लिया, plus same ऐसी रहने दिया, फिर इन्हों को add किया matrix का ठीक है, फिर यहाँ पे equal में चलता है, फिर आपको compare करना,